तीन सौ फिल्मे करने के बाद सी एम बना था ये एक्टर सतर की उम्र में 32 साल छोटी लड़की से किती शादी तेलगू फिल्मों के मशूर एक्टर नंदमूरे तारक रामाराव को एनटी आर के नाम से जाना जाता है आज उनका पिच्चानमेवा जन्म दिन है एनटी आर ने साल उन्नी सौ उन्चास में तेलगू फिल्म मना दे समसे अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की उन्होंने करी टीन सौ से ज़्यादा फिल्में की एक्टिंग के आलावा उन्होंने कई फिल्मों की पटकथा लिखी और फिल्म निर्माता के तौट पर कई फिल्में बनाई भी हैं भारतिय सिनिमा में यूबदान के लिए भारत सरकार ने रामाराव को साल 1968 में पदमश्री से समानत किया तेल्ग के आलावा एनटियार ने तमिल और हिंदी फिल्में भी की उन्होंने फिल्मों में सत्रह बार कृष्ण का किरदार ने भाया बाद में एनटियार ने पौरानिक फिल्में छोड ऐसे रोल करना शुरू कर दिया जिसका नाया प्यवस्था के खिलाफ लड़ता था एनटियार ने 1982 में तेल्गु देशम पार्टी की स्थापना की और पॉलिटिक्स में एंट्री ली फेमस सेक्टर होने के चलते एनटियार और उनके पार्टी को जबरदस्ट सफलता मिली इसी के साथ वो आंधर प्रदेश के दसवे मुख्यमंत्री बने 1983 से 1994 के बीच वो तीन बार प्रदेश के मुख्यमंत्री बने एनटियार की परसनल लाइफ की बात करें तो उन्होंने अपने गाव में सिर्फ पांचवी तक की पढ़ाई की थी इसके बाद विजेवारा में रहने वाले उनके मामा ने उन्हें गोद लिया था यहीं पर उन्होंने नगर निगम के स्कूल से शिक्षा हासिल की बाद में उन्होंने इसारार और सीवी आर कॉलेज में पढ़ाई की एनटी रामा राव की माली हालत ज्यादा अच्छी नहीं थी जिससे परिवार की आर्थिक मदद करने के लिए छोटी उम्र से ही काम करना पढ़ा रामा राव विजेवाडा के आसपास के होटलों में दूद की सप्लाई करते थे जो पैसे उन्हें मिलते थे उससे वो परिवार की मदद करते थे 1942 में रामा राव ने अपने मामा की बेटी बासवतार कम से शादी की थी एनटी आर के आठ बेटे और चार बेटियां थी 1985 में उनकी पत्नी का निगन हो गया था 1993 में 70 साल की उम्र में रामा राव ने तेलगू लेखक लक्ष्मी पारवती से शादी की थी लेकिन एनटी आर के परिवार ने लक्ष्मी को कभी भी स्विकार नहीं किया एनटी आर का बेटा जूनियर एनटी आर साउथ की फिल्मों में जाना माना नाम है राजनीतिक जीवन में रामा राव को काफी मुश्किल भरे दिन देखने पड़े दामाद चंदर बाबू नायदू ने एनटी आर को सीएम और पार्टी अध्यक्ष्प दोनों पदों से हटा दिया था अपनी दूसरी पत्नी लक्ष्मी पारवती के साथ रामा राव एक तरफ थे और दूसरी तरफ उनका भरापूरा परिवार उनके खिलाव था